हमने इससे पिछले मॉड्यूल्स में चार लेवल्स ऑफ मेजरमेंट पढ़े और मुझे उम्मीद है कि आपको उनसे इन लेवल्स के करेक्टरिस्टिक्स और इनमें डिफ्रेंशिएट करने की बात समझ आई होगी। इसकी वैल्यू मैंने आपसे पहले ज़िक्र किया था कि इन नंबर्स के जब तक आप लेवल्स को रिकग्नाइज़ नहीं करेंगे, आप डाटा एनालिसिस में करेक्ट सिलेक्शन ऑफ टेस्ट नहीं कर सकेंगे। ये उस सिलेक्शन ऑफ करेक्ट टेस्ट के लिए स्टेप्स जो मुतअय्यन हैं उनमें सबसे पहला स्टेप ये है कि आपको अपने डाटा का लेवल ऑफ मेजरमेंट जो है वो पता हो। अब इसकी थोड़ी सी प्रैक्टिस के लिए मैंने चंद मिसालें यहाँ रखी हैं, आप देखिए, पढ़िए और बताइए कि इसका क्या जवाब हो सकता है। मसलन पहली मिसाल में हमने ये कहा कि आपके पास डाटा है कि एक प्रोफेसर साहब एक क्लास पढ़ा रहे थे और उनका इंटरेस्ट इस बात में था कि वो देखें कि लोगों के क्लास अटेंड करने की तादाद, यानी क्लास से दूसरे लफ्ज़ों में कह लें एबसेंट होने की तादाद में और उनके ग्रेड में आपस में क्या ताल्लुक़ होता है। यानी जो बंदा ज़्यादा क्लासें अटेंड करता है तो क्या इस बात का कोई ताल्लुक़ उनके उस सब्जेक्ट में ग्रेड से भी होता है या नहीं होता। इन दो चीज़ों का डाटा उन्होंने कलेक्ट किया। पहली चीज़ क्या थी? नंबर ऑफ़ एबसेंटीज़, कि आप क्लास में कितने दिन आए। मतलब मैंने एक सेमेस्टर पढ़ाया, उसमें अड़तालीस क्लासें थी, तो मैं नोट करता जाता हूँ आप कितने दिन एबसेंट रहे, कोई एक दिन रहा होगा, कोई दो दिन, कोई तीन दिन, कोई ज़ीरो दिन, कोई दस दिन, तो ये डाटा आ गया। और दूसरा डाटा मेरे पास है उनके ग्रेड्स का। ग्रेड्स हैं मेरे पास लेटर्स की शक्ल में, जिस कुछ कुछ हर एक का ग्रेड मौजूद है, किसी का ए होगा, कुछ का बी आया होगा, कुछ के सी होंगे, डी होंगे, एफ होंगे, इस तरह से ग्रेड्स होंगे। सो मेरे पास दो कॉलम्स में ये आपका नाम लिखा हुआ है एज ए स्टूडेंट, आगे लिखा है आप कितने दिन एबसेंट हुए, आगे लिखा है आपका ग्रेड क्या आया। ये डाटा सेट मेरे पास मौजूद है। आपसे सवाल ये है कि न जो एबसेंट होने का डाटा मैंने कलेक्ट किया, इसका लेवल ऑफ मेजरमेंट क्या होगा, आपने ये सोच के बताना है। और मैं आपकी रहनुमाई ये कर सकता हूँ कि जब भी आपने लेवल ऑफ मेजरमेंट का तयन करना होगा ना, तो नॉमिनल से चेक करना नहीं शुरू करना, आपने हाईएस्ट लेवल से शुरू करना है, क्योंकि नॉमिनल होते हुए भी बहुत सारे, मसलन ऑर्डिनल अगर डाटा तो वो भी नॉमिनल तो होगा ही ना, इंटरवल डाटे में भी नॉमिनल वाले करेक्टरिस्टिक्स तो होते ही हैं। सो मैं नीचे से शुरू करूँगा तो डिसीजन मुश्किल हो जाएगा। आप सबसे टॉप से मेजरमेंट का फैसला करना शुरू करिए। तो देखें क्या ये जो डाटा है एबसेंट होने का, ये रेशो हो सकता है।
रेशो में हमने कहा था कि इजाफी बात क्या थी कि इसका ज़ीरो एब्सोल्यूट होता है। क्या अगर कोई शख्स क्लास में ज़ीरो दिन एबसेंट रहा तो मैं ये कह सकता हूँ कि वो हंड्रेड परसेंट प्रेजेंट था, यानी एबसेंट होने का डाटा उसका ज़ीरो का मतलब है कि वो कभी एबसेंट नहीं हुआ, हर रोज़ क्लास में था। अगर ये ज़ीरो एब्सोल्यूट है तो मुझे बाकी कुछ भी चेक करने की ज़रूरत नहीं है। ज़ीरो एब्सोल्यूट का मतलब है रेशो है, तो मैं बग़ैर अब मुझे ये नहीं चेक करना कि इंटरवल है या ये ऑर्डिनल है या ये नॉमिनल है कि नहीं, ये नहीं देखना। अगर उसका ज़ीरो एब्सोल्यूट हो गया तो कुछ भी और सोचे बगैर ये नंबर ऑफ एब्सेंस का जो डेटा आपके पास पड़ा हुआ है ये अपने कैरेक्टरिस्टिक्स में रेशो डाटा है, तो आपने यहाँ से ही फैसला कर लेना है। अब इसी को आगे थोड़ा सा बढ़ा के देखिए कि अगला भी यही सवाल है, लेकिन आप पूछा है कि जो मेरे पास ग्रेड्स का डाटा मौजूद है आपके ख्याल में वो नॉमिनल है, ऑर्डिनल है, इंटरवल है या रेशो है। अब उसी फाइल में लोगों का नाम लिखा होगा, उसके आगे उसकी एब्सेंट नंबर लिखा होगा और आगे अगले कॉलम में उसका ग्रेड लिखा हुआ है और ग्रेड लिखा होगा ए बी सी डी और एफ। आप बताइए कि क्या ये डाटा, इस डाटा का यानी ग्रेड्स के डाटे का लेवल ऑफ मेजरमेंट क्या है। तो इसमें फिर वहीं से सोचेंगे हम, रेशो से शुरू करिए। अब मैं इसका जवाब आपको नहीं बताऊंगा, आप खुद फैसला करेंगे देखने के बाद कि क्या जवाब आप देते हैं। आप देखिए कि शुरू सोच यहाँ से होगी, क्या इसका ज़ीरो एब्सोल्यूट है कि नहीं है। आप सोचिए कि अगर किसी का ग्रेड एफ आया हुआ है तो क्या इसका मतलब ये है कि उसको वो सब्जेक्ट बिल्कुल नहीं आता जिसमें उसने ग्रेड एफ लिया है? आप देखिए अगर ऐसा है तो वो एब्सोल्यूट ज़ीरो है, नहीं है तो एब्सोल्यूट ज़ीरो नहीं है। अगर वो एब्सोल्यूट ज़ीरो ना हो तो फिर मुझे कहाँ जाना है, फिर मैंने इंटरवल वाली बात सोचनी है। इसका मतलब रेशो नहीं है, एब्सोल्यूट ज़ीरो नहीं है तो रेशो तो ना हुआ ना। अब मैंने देखना है कि क्या ये इंटरवल है कि नहीं, और इंटरवल का इजाफी कैरेक्टरिस्टिक क्या था, वो ये था कि इसके किसी दो कंसेक्यूटिव नंबर्स में डिस्टेंस बराबर होता है। तो क्या दो करेक्ट दो कंसेक्यूटिव इसके ए और बी हैं, बी और सी कंसेक्यूटिव हैं, सी और डी, इनके दरमियान जो परफॉर्मेंस का फ़र्क है वो एक जैसा है या नहीं है, ये फैसला आप करेंगे। और इसके बाद अगर वो बराबर है तो आप कह देंगे कि ये इंटरवल डाटा है, अगर बराबर नहीं है तो आप इसको छोड़ेंगे और सोचेंगे ऑर्डिनल है कि नहीं, क्या बी ए से बड़ा होता है अचीवमेंट में या सी जो है वो बी से बड़ा होता है, यानी ए बी से बड़ा है, बी सी से बड़ा है, सी डी से बड़ा है। अगर आपको लगता है कि ये ग्रेड इस तरह से हैं तो मैं कहूँगा कि ये ऑर्डिनल डाटा है, क्योंकि इसमें ए वाला बड़ा स्कोर कर रहा होगा बी वाले से, बी वाला बड़ा स्कोर कर रहा होगा सी वाले से। तो ये अगर है तो मैं कह दूंगा कि ये ऑर्डिनल है और बात ख़त्म। लेकिन अगर मुझे लगता है कि ये भी मुझे नहीं पता कि ए बड़ा है बी से या बी बड़ा है सी से, तो इसका मतलब ये बात ख़त्म होगी, फिर ये ऑर्डिनल भी नहीं होगा। फिर मैं अगली बात सोचूंगा, इसको आप कहते हैं कि वो नॉमिनल। क्या मैं ए से ये रिकग्नाइज़ कर सकता हूँ कि ये लोग हैं जिन्होंने ए लिया हुआ है, इतने लोग हैं जिनका बी है, इतने लोग हैं जिनका सी है। अगर ये कर सकता हूँ तो मैं कहूँगा कि ये नॉमिनल है। सो, आप करेक्टरिस्टिक्स को स्टेप बाय स्टेप एलिमिनेट करके ख़ुद फैसला करिए कि इस ग्रेड्स वाले डाटे का लेवल ऑफ मेजरमेंट क्या है। इसी तरीके से इसे अगली स्लाइड में फिर मैंने एक और मिसाल के ज़रिए से आपके सामने ये रखा और इसमें भी मैं आपके सामने मिसाल रखूँगा, आप फैसला खुद करेंगे, मैंने आपको असूल बता दिया है उसका, ठीक है। देखिए इसमें क्या है कि एक प्रोडक्शन यूनिट है जिसके दो कारें बनती हैं, दो अलहदा कमरों में बनती हैं। एक कमरे का टेम्परेचर उन्होंने 60 पे सेट कर दिया, दूसरे का टेम्परेचर 70 पे सेट कर दिया फ़ारेनहाइट पे, या किसी और टेम्परेचर पे सेट कर दिया। दो मुख्तलिफ टेम्परेचर्स हैं फ़ारेनहाइट में दिए हुए, और वहाँ बैठे लोग कार के मुख्तलिफ पार्ट्स को जोड़ के कारें असेंबल कर रहे हैं। देखना ये चाह रहा है रिसर्चर कि क्या रूम टेम्परेचर का उनकी प्रोडक्टिविटी से कोई ताल्लुक है, यानी आप रूम का टेम्परेचर बदल दें तो क्या इससे उनकी कारें असेंबल करने की जो जो कैपेबिलिटी है, एफिशिएंसी है, उसमें कोई फ़र्क आता है या नहीं आता। तो दो तरह का डाटा है, रूम का टेम्परेचर और नंबर ऑफ़ कार्स प्रोड्यूस्ड। आपने इन दोनों केसेस में यानी नंबर ऑफ़ कार्स प्रोड्यूस्ड और उसका डाटा लेके बताना है कि उसमें लेवल ऑफ मेजरमेंट क्या है। इसी तरह ये एक और मिसाल आपके सामने रखी, बाइसाइकिल के मॉडल्स दिए हुए हैं, रोड बाइसाइकिल को कोड किया है वन, टूरिंग बाइसाइकिल को टू, माउंटेन बाइसाइकिल को तीन, हाइब्रिड को चार, कंफर्ट को पाँच, क्रूज़र को छः, और पूछा है बताइए कि ये डाटा जो है ये नॉमिनल है, ऑर्डिनल है, इंटरवल है या रेशो है। वही असूल अप्लाई करिए कि आप रेशो से शुरू करें और नॉमिनल की तरफ करेक्टरिस्टिक्स देखते देखते नीचे आते जाएं और देखिए कि कौन सा आपके ख्याल में इसका लेवल ऑफ मेजरमेंट है। अगर आपके जहन में कभी डाउट आ जाए, मसलन मैं देख रहा हूँ कि इंटरवल मुझे लग रहा है लेकिन I am not sure कि इंटरवल है या नहीं है, तो सेफर साइड ये है कि आप उससे लोअर लेवल पे चले जाएं। जिस लेवल के बारे में आप सर्टन हैं, यकीन से कह सकते हैं, आप उस लेवल ऑफ मेजरमेंट पे आ जाएं तो आपको ज़्यादा आसानी होगी इसको समझने में। इसी तरह ये एक और डाटा आपके सामने रखा मैंने एजुकेशनल लेवल्स का, junior high school, senior high school, यानी आप मैट्रिक, एफ ए कह लें, उसके बाद अंडर ग्रेजुएट जो बी ए है, मास्टर्स है, डॉक्टरेट है, इनको one two three four five number allot कर दिए और आपसे पूछा बताइए कि अगर कोई डाटा मैं इस वेरिएबल पे एजुकेशन लेवल पे कलेक्ट कर रहा हूँ तो इस डाटे का लेवल ऑफ मेजरमेंट क्या होगा, रेशो होगा, इंटरवल होगा, ऑर्डिनल होगा, नॉमिनल होगा। ये मैंने आपको जैसे पीछे तरीका समझाया, आप उस तरीके को सामने रखते हुए इन तमाम मिसालों को आप सामने रखें और इस तरीके से आप निकाल सकते हैं कि इनका लेवल ऑफ मेजरमेंट क्या है। अगर आप ये बातें दुरुस्त तरीके से डिटरमिन कर लेते हैं इन एग्जांपल्स में तो इट्स वेरी लाइकली कि आपको ये कॉन्सेप्ट जो है वो समझ आ गया है। इस तरह आप ये चार पांच और मिसालें थी।